Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.
नमस्कार, आप देख रहे हैं ghamasan.com। मैं हूं आपके साथ दीक्षा भानुप्रिया और आज हमारे बीच मौजूद है मारवाड़ी महासभा के मध्य प्रदेश के अध्यक्ष, वहीं सचेतक कॉफी हाउस क्लब के एडमिन, वरिष्ठ माहेश्वरी समाज के पूर्व मंत्री और गंगा बगीची शैक्षणिक और धार्मिक संस्था के ट्रस्ट के ट्रस्टी मिस्टर किशन लाल जी सोमानी। वो पिछले 40 वर्षों से निरंतर पंचकोशी यात्रा कर रहे हैं। अभी तक उन्होंने पंचकोशी यात्रा में एक भी ब्रेक नहीं लिया है। वो निरंतर 40 वर्षों से पंचकोशी यात्रा करते ही आ रहे हैं। तो आइए हम उनसे जानते हैं पंचकोशी यात्रा के बारे में और उसके महत्व के बारे में। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे सेट पर। मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि आप पिछले 40 वर्षों से निरंतर पंचकोशी यात्रा कर रहे हैं, तो इस पंचकोशी यात्रा करने का क्या महत्व है?
देखो बेटे, पंचकोशी यात्रा है एक्चुअली ये मोक्षधार यात्रा है।
जी।
क्या वो सदियों से चले आ रही है।
जी।
कोई उसमें मैं तो 40 साल से करता हूँ।
जी।
इसका ऋषि मुनि हर उसमें लाखों लोग इसमें संत मुनि महात्मा करते आए हैं।
जी।
यहाँ की हवा ऐसी, पर्यावरण बहुत शुद्ध हो गया है। कदम जो चले हैं क्या वो भूमि इतनी पवित्र हो गई है।
जी। जी।
तो हम लोग तो किंचित एक यात्री भर हैं, ऐसे लाखों लोग हमारे सरीखे चलते हैं, सब जाति के चलते हैं, सब समाज के चलते हैं, सब वर्ग के चलते हैं।
जी।
5 साल से लेके 95 साल तक के लोग चलते हैं।
जी। जी।
क्या ये बड़ी महत्व वाली है। इसका एक लाइन में कोई महत्व ये है, मोक्षधार यात्रा है ये।
जी।
इसको जो गरीब लोग जो चार धाम नहीं कर सकते हैं, ये चारों इसकी महाकाल के ये एक्चुअली यात्रा होती है।
जी।
ये महाकाल बीच में है और चार द्वारपाल है इसके, कायावर्णेश्वर, पिंगलेश्वर, दुर्देश्वर, बिल्केश्वर, ये चारों द्वारपाल की ऐसी महाकाल वन की यात्रा होती है उसमें।
जी। जी। जी।
तो हर वर्ग यह करता है, तो इसका अपार महत्व है। स्कंद पुराण में है, इस वेद में है, शास्त्रों में है, इसका पुरानी धार्मिक यात्रा है।
जी। पंचकोशी यात्रा पिछले 40 वर्षों से आप निरंतर कर रहे हैं, तो इसमें आपको क्या अनुभव प्राप्त हुआ?
अनुभव 40 सालों में विचित्र अनुभव रहे। क्या मानसिक शांति, प्रभु कृपा, सबसे बड़ा अनुभव तो ये है।
जी। जी। जी।
बिना प्रभु कृपा के आप ये यात्रा कर ही नहीं सकते हो।
जी।
40 साल में कोई घर में कोई डेथ हो जाए तो ब्रेक लग जाएगा, कोई शादी हो जाएगी तो ब्रेक लग जाएगा, पर ऐसा कहीं कभी कुछ नहीं हुआ है।
जी। जी।
ये विचित्र अनुभव है। और कोई ना कोई याद चल रहे रहते हैं।
जी।
इस 40 सालों में मैं 5 साल बम्बई, 5 साल दिल्ली और 5 साल ये कलकत्ता रहा हूँ।
जी।
पर सब समय पे मुझे सूचना मिल जाती, समय पे जागरूकता हो जाती, फैमिली ये वो सब का सपोर्ट मेरे को ऐसा है, सब दूर ऐसा करके, तो मुझे कभी ब्रेक नहीं हुआ इसका।
जी। जी।
ये
जी।
एक विचित्र, हाँ, निरंतर चल रही है।
मतलब निरंतर चल रही है। जी।
25 साल तक मैं और मेरी पत्नी दोनों करते रहे।
जी।
अभी वो पंचर हो गई कमर से, तो वो नहीं करती है, मैं अकेला करता हूँ।
अच्छा। जी।
हमें एक विचित्र अनुभव ये था कि जिसको ये भगवान कहाँ है, ये कहाँ है, वो जो मानते हैं, उसका विचित्र ये है कि एक बार हम लेट हो गए तो हमें कोई ऐसे बिल्कुल यंग पेयर एकदम आया, क्या जिसे इतनी चमक, इतना चेहरा, देदीप्यमान चेहरा, वो दोनों पेयर आके बोले अच्छा आप लेट हो गया काका जी, तो चलो अपन पहुँचा था।
हम्म। हाँ। जी। जी।
और वो हमको लेके गए और हम जो 24 घंटे लेट हो गए थे उस यात्रा को, और वो कब कैसे हवाई गति से किस गति से ले जाके हमको गंतव्य पे जहाँ हम ठहरते थे या उसी जगह पे ले जाके पटका, हमको वहीं पहुँचाया और वो अंतर्ध्यान हो गए, जो आज तक भी पता नहीं है, हम ढूंढ रहे हैं।
जी। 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 जी।
तो ऐसा विचित्र अनुभव तो इस प्रकार का है।
जी। पंचकोशी यात्रा में आप जाते हैं तो आपको कई कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ा होगा शायद, और भी यात्री रहते हैं जो ये यात्रा करते हैं, तो ऐसा कुछ हुआ कि कुछ परेशानियां आती हैं, कठिनाई का सामना होता है?
बहुत, हाँ, बहुत कठिनाई आती है। सरकारी व्यवस्थाएं सब बेकार है।
जी।
क्या ये कोई पेयजल की व्यवस्था, कोई निरंतर इतने वर्षों से चल रहे हैं। इस बीच में हमारा अनुभव है, हमारा एक मित्र हुए थे ujjain विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष राज हजूर सिंह, क्या जिन्होंने ये पूरा जो मार्ग जो है, पहले हम जब जाते थे तो मशाल से चलते थे, पगडंडियों पे चलते थे, वो उजाला था।
जी।
ये चारों तरफ ये जो है 125 किलोमीटर का उन्होंने पक्का रोड, कहीं प्रधानमंत्री सड़क का फंड, कहीं सिंहस्थ का फंड, कोई PWD का फंड, कोई CPWD का फंड, या कोई ग्राम पंचायत का, ऐसा करके उन्होंने बहुत मेहनत करके ऐसा कोऑर्डिनेट करके इस पूरे रास्ते को पक्का बनवाया।
जी। जी। जी।
तो हमारे एक मित्र थे जो यहाँ पे म्यूनिसिपल कमिश्नर थे, रामेश्वर गुप्ता, उन्होंने हमको बहुत फंडिंग ऐसा अवेलेबल करवाया, डिपार्टमेंट ने वो करवाया, तो वृक्षारोपण उस वो हुआ।
जी। जी।
सरकार को वृक्षारोपण, पानी, ये यात्रियों को लाखों आदमी सिंहस्थ में 5 लाख लोग हमारे साथ चले थे क्या, तो हर साल ऐसे चलते हैं, गरीब लोगों की यात्रा है ये।
जी।
तो सरकारी व्यवस्थाएं पेयजल की, लाइट की समुचित और वृक्षारोपण की ये व्यवस्था होना चाहिए।
जी।
ये अनुभव मैं हमेशा निरंतर मैं लिखता रहता हूँ, उसमें वो करता रहता हूँ, पर शासन की तरफ से बहुत कम हो कुछ मदद मिलती है और कुछ काम होता है।
जी। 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 पंचकोशी यात्रा निरंतर करने के पीछे आपका कोई उद्देश्य?
उद्देश्य तो ये जब शुरू करी थी जब तो निरुद्देश ही वो थे।
जी।
क्या मैं मेरे आज से 40 साल पहले शुरू करे थे, तो मेरे बच्चे थे 5, 7, 8, 9 साल के, तीनों बच्चे मिला के।
जी।
तो उस समय कोई मुझे कोई अपने का जॉब में फाइनेंशियल लॉस हुआ था, कोई मेरे पार्टनर से कोई गड़बड़ हुई थी, तो मैं इसमें कोई नौकरी करने लग गया था।
जी। जी।
तो ये पुल बन रहा था आपका ujjain शिप्रा
पुल, हाँ।
नदी का, तो सैकड़ों ट्रक गिट्टी पत्थर मिट्टी रेती ऐसे पड़े हुए थे रास्ते में, और लोग हैं जो सैकड़ों उस पर सो रहे थे।
जी। जी। जी।
मुझे नींद नहीं आती थी क्योंकि मैं I was disturb that way financially, तो मुझे तो नींद हराम हो गई थी, और ये लोग ऐसे चैन से सोते थे।
जी।
तो I dropped and I get it कि भाई ये क्यों, इनको कैसे नींद आ रही है इतनी मिट्टी में, इतनी ज़मीन पे।
जी।
उस पर पता लगा कि ये पंचकोशी कोई यात्रा होता है, पर then I started, और उसके बाद में विदाउट ब्रेक। तो मैं इतनी sound sleep, I am 76, क्या अभी भी मैं चलता हूँ उसमें, तो बहुत शांति मिलती है।
जी।
मन की शांति से बड़ा कोई और कुछ काम होता नहीं है, इसलिए I get that satisfaction entirely.
जी।
Peaceful नींद होती है, सुख की नींद है। I am the most happiest man in life.
जी।
इसलिए ये अब है, इसलिए करता हूँ मैं, बराबर करता रहा।
जी। आगे आप कब तक ये करते रहना चाहेंगे यात्रा?
ये तो देखो बेटा, जब तक भगवान कराए हाथ पैर चलते रहेंगे, जब तक चलते रहेंगे, उसमें आप nobody can say anything.
जी।
इसलिए वो तो जब तक चलती रहेगी। क्या अभी इस साल आ रही है 27 अप्रैल से फिर करूँगा मैं।
जी।
आप मेरे को ले सकते हो कहीं भी रास्ते से, कहीं भी मिल सकते हो और कर सकते हो, अभी भी फिर करूँगा मैं।
जी। ठीक है। किशन लाल जी सोमानी से आज हुई हमारी पंचकोशी के बारे में बातचीत। आगे भी हम आपसे मिलते रहेंगे, तो देखते रहिए ghamasan.com।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.